तो क्या हाल चाल आप सभी के। आज की वीडियो ऐसी होने वाली है आपने सोची ना होगी। तो आज तेरा भाई लाएगा बवंडर, ऐसा बच्चों का बवंडर जिसे देखकर आपकी हंसी नहीं रुकेगी। तो सब्सक्राइब बटन को उखाड़ फेंको, ज़्यादा टाइम का जो नहीं चलाएंगे, बढ़ते हैं सीधा वीडियो की ओर। तो चलो अब इस बच्चे को देखते हैं। सभी एक्सरसाइज कर रहे थे, तभी बच्चे ने कुछ अलग करने की सोची और बच्ची ऐसे ऐसे कसरत करने लगी कि बिल्कुल मज़ा आ गया देख के। इस बच्ची का मन भर चुका था रोज़ रोज़ बोरिंग सी कसरत करने में। तभी बच्ची ने भाई सब कुछ <laughs> अलग ही कर डाला। सबके होश उड़ गए कि बच्ची कर क्या रही है। लेकिन बच्ची तो भाई बहुत महान थी, उसने तो भाई सब कुछ अलग सा कारनामा कर दिया सबके सामने।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
अब आपने इसका मजा लेना चाहिए, आनंद लीजिए।
मजा आया।
तो चलो यार अब एक चाइना का बच्चा देखते हैं। आपको पता ही है कि चाइना के बच्चों की हरकतें कैसी होती हैं। ये बच्चा अपनी मम्मी के साथ कबूतरों को दाना डाल रहा था, लेकिन बच्चे को कबूतर का दाना खाना कुछ पसंद नहीं आया। उसने भाई उसकी चोंच से छीन कर भाई खुद खा लिया। देख रहे हो मतलब कि बच्चे का दिल, चाइना वालों के बच्चों का दिल भाई कितना बड़ा होता है। भाई मुंडी पकड़ी और चोंच से दाना छीन लिया। भाई कैसे बच्चे हैं ये ये तो भाई एक दिन जानवरों को खा जाएंगे। और एक बच्चे ने तो भाई पिछली वीडियो में खा भी लिया था, वो भी भाई शायद चाइना का, चाइना का ही बच्चा था। ये बच्चा भाई जुराबें पहन रहा था, लेकिन ये बहुत कोशिश करने के बाद भी ये पहन नहीं पा रहा था। तभी से बहुत गुस्सा आ जाता है और भाई इसने सब कुछ तहस नहस कर दिया। इसने सारी जुराबें निकाल कर फेंक डाली और भाई बहुत अजीब अजीब हरकतें करने लग गया, मतलब कि बहुत गुस्सा हो गया ये और इसने सब कुछ उड़ा डाला। यार चाइना के बच्चे इतने चालू हैं तो हमारे इंडिया के भी कौन से कम हैं। वो तो लेजेंड है, लेजेंड। वो ऐसे ऐसे कारनामे कर जाते हैं जो कि किसी ने सोची ना होगी। ठीक वैसे ही किया इस बच्चे ने। इस बच्चे ने इस पैकेट का राम नाम सत्य कर दिया। और भाई ऐसे पटाखे फोड़ना किसे पसंद था बचपन में, भाई नीचे कमेंट करके बताना। लेकिन इस बच्चे ने भाई दोनों हाथों से चप्पल दे दनादन दे मारी और तभी भाई पटाखा फूट जाता है और बच्चा खुश और सभी खुश।
मजा आया।
यार आपने बाबा रामदेव को उल्टी सीधी हरकतें करते देखा होगा, यार मतलब कि योगा करते देखा होगा और पेट को सांप की तरह टेढ़ा मेढ़ा करते हुए देखा होगा। ये बच्चा भी भाई उसी का बेटा है। अरे अरे मेरा मतलब कि उसका नहीं, उसके जैसा ही बेटा है। और भाई ये भी रामदेव से कम नहीं है, इसने भी पूरी टक्कर दे रखी है। आने वाला बाबा रामदेव भाई देख लो, यही है, यही भाई बाबा रामदेव का दाना पानी बंद कर देगा और खुद बाबा राम नाम देव सत्य जी बन जाएगा और सबके होश उड़ा देगा और सबको कसरत करवा देगा। दोस्तों इतनी छोटी उम्र में भाई बच्चे का टैलेंट देख रहे हो और भाई का चेहरा देखो भाई साहब कितने मौज में है।
ये बच्चा तो भाई स्कूल से घर आने की खुशी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा और भाई वहीं पर सड़क के बीचों बीच भाई दे दनादन तूफानी डांस करने लगा। ऐसी खुशी भाई सबको होती है। जब स्कूल से छुट्टी होती है तो बच्चे बाहर की तरफ ऐसे भागते हैं जैसे कि सालों बाद भाई जेल से शूट कर आए हों। अगर अपनी देसी भाषा में बोलूं तो ऐसे भागते हैं जैसे कि बाहर मीठे चौल बांटे जा रहे हों। यहाँ एक बच्चे को चोट लग जाती है, लेकिन दूसरे बच्चे ने बोला कि डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, मेरी एक पप्पी लो और सब कुछ ठीक हो जाएगा। तभी बच्चे ने एक पप्पी दी और दूसरे बच्चे की भाई चोट बिल्कुल ठीक हो जाती है। ऐसा भाई जादुई बच्चा आपने देखा था क्या अभी तक? लेकिन मैंने दिखा दिया। ये बच्चे तो भाई एक पप्पी से ही सब कुछ तमाम कर देते हैं। मतलब कि एक तो भाई बच्चे होते हैं, एक होते हैं अल्ट्रा लेजेंड बच्चे, ये भी उनमें से एक है भाई। ऐसा टैलेंट हर किसी में नहीं होता। पाँव से भाई मोबाइल चलाया जा रहा है और बिल्कुल मौज से सब कुछ देखा जा रहा है। लेकिन यार आपको क्या लगता है ये क्या देख रहा है, नीचे कमेंट करके बताओ।
Birthday to you. Happy birthday to you.
आय हाय भाई ये किसका बच्चा है, पीछे करो इसको, कैमरे से थोड़ा पीछे करो। जिसका हैप्पी बर्थडे होगा उसका भी भाई राम नाम सत्य हो गया होगा इसका हैप्पी बर्थडे सुन करके। थोड़ा यार पीछे करो इसको। यार मुझे पूरा यकीन है कि आज की वीडियो को देखकर आपको बहुत ही मजा आया होगा, इसलिए सब्सक्राइब बटन को उखाड़ फेंको, ज़्यादा टाइम का चुप्पू नहीं चलाएंगे, चलते हैं।